यूरोप में समाजवाद का आगमन और रूसी क्रांति। तो रूसी क्रांति के बारे में तो अभी हम चर्चा कर ही नहीं रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं बात यूरोप में समाजवाद को लेकर के। यूरोप में समाजवाद की प्रेरणा कहाँ से मिली, ये बात आप लोग भली भांति समझ चुके हैं। कहाँ से मिली थी? फ्रांसीसी क्रांति से। वह फ्रांसीसी क्रांति जो कि समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व के नारे पर लड़ी गई थी। हालांकि नारा बहुत अच्छा था, लेकिन इसके बावजूद भी जब निरंकुश राजतंत्र को हटाया गया तब भी वहाँ पर समाजवाद या स्वतंत्रता या समानता या बंधुत्व की स्थिति निर्मित नहीं हुई थी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर अमीरों के लिए लोकतंत्र आया था, गरीबों के लिए नहीं। फ्रांस का इन्फ्लुएंस सारी दुनिया में फैला, यूरोप, एशिया और एशिया के बाहर भी। वहाँ पर लोगों को ये लगने लगा कि जब फ्रांस जैसे देश में निरंकुश लुई सोलहवें को हटाया जा सकता है तो डेफिनेटली बाकी दुनिया में भी ये काम आसानी से किया जा सकता है। फ्रांस की स्थितियों को देखने के बाद, फ्रांस की सफलता को देखने के बाद लोगों के मन में, लोग मतलब वे लोग दमित थे, शमित थे, गरीब गुरबों को यह एहसास होने लगा था कि अब हम अगर लड़े तो जीत जाएंगे। हालांकि राजा को हटा के फ्रांस में भले लोकतंत्र ना आया हो, वास्तविक लोकतंत्र ना आया हो, लेकिन एक आशा की किरण गरीब गुरबों को, किसानों को, मजदूरों को दिखाई देने लगी थी कि अब हमारे अच्छे दिन आने वाले हैं। और बस उन्हीं अच्छे दिनों की तलाश में जुट गए यूरोप के अन्य देशों में उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी लोग। रूढ़िवादी लोग तो मंथर गति के लोग थे, अपने आप कुछ बदल गया तो ठीक, नहीं बदला तो ठीक, लेकिन फ्रांसीसी क्रांति ने चौंका दिया उनको। मतलब रूढ़िवादियों की स्थिति ऐसी थी कि जैसे हम लोग सोचते हैं ना कि इंडिया तो यार मैच हार ही जाएगा और बहुत कठिन है उसका जीतना, लेकिन अचानक धोनी आया और उसने सिक्स मार दिया और सारे दर्शक जाग उठे। उसी तरह से रूढ़िवादियों की हालत हुई थी कि उनको लगता था कि यार ये राजाओं से बैर मोल मत लो, पुराने लोगों से बैर मोल मत लो, जो पुरानी व्यवस्था है वो चलती रहे। लेकिन अचानक फ्रांसीसी क्रांति ने सफलता अर्जित कर ली, रूढ़िवादियों की नींद खुल उठी और लगा कि हाँ चलिए ठीक है, आप लोग थोड़ा थोड़ा बदलाव कर लीजिए। उदारवादी, उदारवादियों के बारे में आप लोगों ने जाना कि ये लोग सर्वधर्म समभाव को मानते थे, राजनीतिक समानता इनके अंदर नहीं थी, ये अलोकतंत्रवादी, अलोकतांत्रिक थे, ये लोग पैसे वालों की पार्टी थी, मतलब उदारवादी जो थे ये लोग पूंजीवादी मानसिकता के लोग थे। रेडिकल ये चाहते थे कि बस आज जो सूर्यास्त हो रहा है और अगला जो सूर्योदय होगा ना, उसमें पूरी व्यवस्था बदल जाना चाहिए, सब कुछ चेंज होना चाहिए, ना कोई विशेषाधिकार रहे, ना कोई धर्मतंत्र का बोलबाला रहे, ना कोई पादरी का बोलबाला रहे, सब कुछ फ्रेश हो जाना चाहिए। ये किसकी सोच थी?
रेडिकल्स की। लेकिन वो भी कहीं ना कहीं दिमाग में पूंजीवादी मानसिकता से ग्रसित थे। खुले रूप से ना सही, लेकिन दबे रूप में ही निजी संपत्ति का विरोध तो नहीं करते थे, लेकिन हाँ ये चाहते थे कि पूंजी जो है किसी एक आदमी के पास ना रहे, मतलब एक आदमी बड़ा ना हो जाए, सब लोग थोड़ा थोड़ा करके बड़ा होता रहे, रिच बनते रहे, ठीक है ना। ये व्यवस्था थी। आज हम देखेंगे कि यूरोप में क्या हुआ था कि औद्योगिक क्रांति भी आई थी, मतलब सामाजिक क्रांति, राजनीतिक क्रांति तो आई थी, लेकिन यूरोप में औद्योगिक क्रांति भी आई थी। नए नए उद्योगों की स्थापना हुई थी। वहाँ पर जो स्त्री पुरुष थे, जो कम आय वर्ग के लोग थे, उनकी पहुँच अब कारखानों तक हो गई थी। महिलाएँ जब कारखाने जाती तो अपने साथ अपने बच्चों को भी लेके जाती, तो इस तरह से आदमियों के साथ औरतें और औरतों के साथ बच्चों की एंट्री कारखाने के अंदर हो गई और एक कारखानों में काम करने वाले मजदूरों का एक नया समाज विकसित हो गया। मतलब केवल मजदूरों का नहीं, उन मालिकों का भी जो कारखाने स्थापित जिन्होंने किया था, वे कारखाना मालिक, उनके नीचे काम करने वाले मजदूर, आदमी, औरत और बच्चे, इनका सबका एक सिस्टम डेवलप हुआ और ये पूरा सिस्टम कहलाया औद्योगिक समाज। आज हम उसी औद्योगिक समाज के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि आखिर यूरोप का ये औद्योगिक समाज क्या था और वहाँ पर क्या सामाजिक परिवर्तन हुए। तो चलिए हम आरंभ करें। उसके पहले आपको बता दें कि आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं e-Classes by Manish sir और मैं मनीष शंकर तिवारी। चलिए हम आरंभ करते हैं। तो परिचय की ज़्यादा आवश्यकता है नहीं है। यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति अध्याय कक्षा 9 के इतिहास का चल रहा है और आज का हमारा विषय सामाजिक परिवर्तन का युग और उदारवाद, रेडिकल्स और रूढ़िवाद, इसको हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन को। चलिए ठीक है, यूरोप में समाजवाद का आना और समाजवाद के लिए समर्थन, ये चैप्टर हमारे रह जाएंगे, इनको हम आगे की वीडियोस में करेंगे। तो कक्षा 9 के अंतर्गत यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति इतिहास विषय का ये दूसरा चैप्टर ये हमारा चल रहा है और इसमें आज का हमारा विषय है औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन। तो चलिए हम आरंभ करते हैं। ये राजनीतिक रुझान एक नए युग का द्योतक थे। कौन से राजनीतिक रुझान? उदारवादी, रेडिकल्स और रूढ़िवादी। ये लोग जो थे, ये राजनीतिक रुझान जो थे, ये नए युग का द्योतक थे। मतलब आने वाले टाइम में कुछ बदलने वाला है, ये यहाँ से आभास कराते थे, ये चेंज कराते थे। अभी तक क्या था, वहाँ पर राजाओं का शासन था, राजा लोगों के संरक्षण में विशेष अधिकार प्राप्त लोग हुआ करते थे। लेकिन जब फ्रांस की क्रांति के बाद में वह व्यवस्था बदली तो अन्य यूरोपीय देशों में भी इस व्यवस्था को बदलने के लिए कुछ समूह तैयार हो गए। उन समूहों में प्रमुख समूह कौन-कौन से थे? उदारवादी समूह, रेडिकल समूह और रूढ़िवादी समूह। ये तीन समूह थे, मतलब ये राजनीतिक रुझान थे, ये तीन राजनीतिक रुझान थे।
इनसे हमको दिखाई देता था कि हाँ, आने वाले टाइम में कुछ परिवर्तन होगा, नए युग की शुरुआत होगी। यह दौर जो था वह एक सामाजिक और आर्थिक बदलावों का दौर था। यहाँ पर social justice, social changes, activism, idealism और फ्यूचर की सोसाइटी डेवलप करने का एक दौर आया हुआ था। साथ ही आर्थिक बदलावों का दौर था, मतलब नई नई फैक्ट्रीज जल रही थी, नए नए नगर बस रहे थे। ऐसी स्थिति यहाँ पर थी कि यह एक ऐसा समय था जब नए शहर बस रहे थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं चित्र में, जैसे कि ये पुराना दिख रहा है, ये यहाँ पर कभी एक ज़माने में गांव रहा करता था, ग्रामीण विलेज सीन दिख रहा है यहाँ पर आपको, ये गांव था और ये गांव जो है यह शहर में तब्दील हो रहा है। मतलब ये दौर ऐसा था कि यहाँ पर पुराने कस्बा बस्ती जो है नए शहरों में तब्दील हो रही थी, नए नए उद्योगों का विकास हो रहा था, ट्रेन्स भी स्टार्ट हो चुकी थी, रेलवे का काफ़ी विस्तार हो चुका था और औद्योगिक क्रांति संपन्न हो चुकी थी, थी मतलब फैक्ट्रीज पर्याप्त मात्रा में वहाँ पर इंस्टॉल्ड हो चुकी थी, स्थापित हो चुकी थी और समय आगे बढ़ने लगा था। इस भूमिका को देखकर आप लोग समझ गए होंगे कि रेडिकल्स, उदारवादी और रूढ़िवादी, कंजर्वेटिव्स, रेडिकल्स एंड लिबरल्स, ये तीन राजनीतिक रुझान हमारे सामने यूरोपीय राजनीतिक पटल पर निकलकर सामने आए, ठीक है ना। अब इन तीनों रुझानों से हमको आगे का समय दिखाई देने लगता है कि राजनीतिक युग की शुरुआत यहाँ से होती है। इन राजनीतिक रुझानों से हमको स्पष्ट होने लगता है। राजनीतिक रुझान तीनों थे, बार-बार नाम लेने की आवश्यकता नहीं है, जरा मन में आप लोग चाहें तो दोहरा सकते हैं, रेडिकल, कंजर्वेटिव एंड लिबरल। इन लोगों के आगमन के साथ ही यूरोप की राजनीतिक रुझान के बारे में हम जानकारी लग जाती है। अच्छा, यूरोप में सामाजिक परिवर्तन का दौर था, था ना। हमने देखा था कि क्रांति और उसकी रोजाना की जिंदगी कहाँ देखी थी हमने, ये फ्रांसीसी क्रांति के दौरान में। मतलब जब काफ़ी प्रतिबंध हट गए, मतलब जब राजतंत्र खत्म हुआ फ्रांस में और वहाँ पर लोगों की स्वतंत्रता आई, हालांकि स्वतंत्रता थोड़ी अलग किस्म की आई थी, हम उसको छोड़ भी दें तो भी एक नया वर्ग था जो उस आज़ादी का आनंद ले रहा था। अखबार पहुंचने लगे थे, जुलूस निकालने की स्वतंत्रता होने लगी थी, नाटक करने की स्वतंत्रता होने लगी थी, मतलब काफ़ी लिबर्टीज़ वहाँ पर मिल गई थी, काफ़ी फ्रीडम्स आ गई थी। तो यूरोप के अन्य देशों में भी, यूरोप के जो अदर कंट्रीज़ थे, दूसरे नेशंस थे, वो भी फ्रांस की तरफ गौर से देख रहे थे। उनको लगता था कि यार ये फ्रांस में बदल गया तो हमारे देश में क्यों नहीं बदल सकता। बस यहीं से ये समूहों ने अपना अपना काम स्टार्ट कर दिया। यूरोप में उस समय न केवल सामाजिक परिवर्तन का दौर था बल्कि आर्थिक परिवर्तन, आर्थिक बदलाव भी आ रहे थे वहाँ पे। आर्थिक बदलाव कैसे आ रहे थे? आर्थिक बदलाव मतलब नए नए मार्गों की खोज हो चुकी थी, समुद्री मार्गों की, और उन समुद्री मार्गों के माध्यम से जो उपनिवेशिक स्थिति थी, नए नए उपनिवेश तैयार कर लिए गए थे। पढ़े लिखे लोग, अमीर लोग जो घुमंतु किस्म के थे, उन्होंने व्यापार के नए नए मार्गों के माध्यम से विदेशी व्यापार किया, मसालों इत्यादि का, और विदेशों से व्यापार से खूब पैसा कमा लिया, समृद्ध हो गए। मतलब उन्होंने इंटरप्रेन्योरशिप की, श्रम किया, उद्यमशीलता उनके अंदर थी ही और उन्होंने कमा लिया। हमारे गांव देहातों में भी आपस में हम लोग चर्चा करते हैं ना, यार भैया वो आदमी तो बाहर जाके सुधर गया, बोलते हैं ना, गांव में रहता तो कुछ नहीं कर पाता, घर पे रहता तो कुछ नहीं कर पाता। वो चला गया, वहाँ पर जॉब करने लगा, अच्छी कमाई कर लिया उसने। ऐसी स्थिति यूरोप के उन पढ़े लिखे समृद्ध लोगों की थी। समृद्ध बाद में हुए, पढ़े लिखे पहले हो गए थे, शिक्षित थे वे, और उन्होंने व्यापार के नए मार्ग खोले और समृद्ध हो गए। तो एक औद्योगिक क्रांति वहाँ पर आ चुकी थी और आकर संपन्न हो चुकी थी। रेलवे का भी डेवलपमेंट हो चुका था। ऐसी स्थिति में जब उद्योगों की स्थापना हो गई थी तो एक नए समाज का गठन हो गया था जो उद्योगों से जुड़ा था, उसको हम बोलते हैं औद्योगिक समाज। चलिए आगे देखते हैं। औद्योगिकरण के इस दौर में जब कारखाने स्थापित हुए, जैसा कि आपको यहाँ फोटो में एक कारखाना दिखाई दे रहा है ये, तो इन कारखानों में आदमी के साथ साथ औरतें भी आने लगीं। आदमी तो आते ही थे, साथ में बच्चों का भी कारखानों में प्रवेश हो गया। तो स्थितियाँ वहाँ पे ऐसी हो गई थी कि महिलाओं को भी कामकाज के लिए, पैसे कमाने के लिए मजदूरी करना पड़ती थी। आखिर वे दूसरे घरों में कामकाज करती ही थी। फ्रांसीसी क्रांति में हम लोग देख चुके हैं फ्रांस में कि फ्रांस में महिलाएं बहुत सारे काम करती थी, मतलब वो बहुत सारे काम एक साथ करती थीं। तो उनको जब ये कारखाने खुले, औद्योगिकरण की स्थिति बनी, तो काम करने के उनके लिए एक नया अवसर मिला, एक नए द्वार मिला, नया सेक्शन उनके पास में आ गया। तो वे वहाँ जाने लगी। जब वे कारखाने में वे जाने लगी तो उनके साथ बच्चे भी जाने लगे। बच्चे भला क्या करते घर में, पढ़ाई लिखाई का ऐसा कुछ माहौल था नहीं वो। मतलब एक तरह से हमारे जो गांव देहातों के वातावरण होता है ना भारत में, दुनिया यूरोप में भी स्थिति उससे कोई अलग नहीं थी। वहाँ पे भी ये कंडीशन थी। अमीर लोगों ने कारखाने लगाए, आदमी वहाँ पे काम करने जाते, आदमियों के साथ साथ औरतें भी पहुँचने लगी। जब औरतें पहुँचने लगी तो उनके बच्चे भी कारखानों में पहुँच गए। लेकिन कारखानों में होता क्या था, काम के घंटे, मतलब पाली जानते हो ना, बहुत लंबी होती थी। जैसे कि आप इस से देख पा रहे हैं कि ये काम करने की जो पाली है ये बहुत लंबी होती थी और मजदूरी बहुत कम होती थी। बेरोजगारी वहाँ की एक आम समस्या थी। मतलब कारखाने थे तो, लेकिन कारखानों में इतना ज़्यादा काम नहीं था, स्किल्ड मजदूर जितने चाहिए थे उतने वहाँ पर मिल नहीं पाते थे। तो ऐसी स्थिति में क्या हो रहा था कि औरतें, आदमी और बच्चे सारे के सारे कारखाने में काम करने के लिए पहुंच गए, लेकिन आने का टाइम भले निश्चित हो लेकिन जाने का टाइम निश्चित नहीं होता था कि उनको 8 से 10 घंटे, आज काम करने के घंटे कितने निर्धारित हैं मजदूरी के लिए, 8 घंटे निर्धारित हैं। 8 घंटे से ज़्यादा अगर काम करते हैं तो उसके लिए राज्य सरकार, केंद्र सरकार, सरकार, हमारी सरकारों ने नियम बना के रखे। लेकिन उस समय ऐसा नहीं था। उस समय कोशिश करने पर भी सरकार अपने सुपरवाइजर्स बैठाती भी थी, लेकिन वे नियंत्रण नहीं रख पाते थे। और काम के जो पालियां हैं वो 15-15 घंटे, 20-20 घंटे, कभी-कभी तो 22 घंटे तक काम करना पड़ जाता था। और जितना काम करते थे उसके एवज में मजदूरी उनको बहुत कम मिलती थी, मजदूरी बहुत ज़्यादा नहीं मिलती थी। ऐसा नहीं काम की अवधि बढ़ गई तो मजदूरी ज़्यादा मिल जाए, बिल्कुल नहीं। और बेरोजगारी एक सामान्य समस्या थी, इसलिए लोग मजदूरी करने के लिए मजबूर थे, जितना पैसा मिल जाए उतने में ही काम कर लेते थे।
पालमपुर गांव की कहानी में हम लोग देख चुके हैं कि जहां पर मजदूरों की संख्या अधिक हो और उपलब्ध रोजगार की स्थिति ना हो, कम हो, रोजगार के अवसर कम हो, तो क्या होता है, जो उपलब्ध मजदूर हैं वे कम पैसे में काम करने को तैयार हो जाते हैं। यही स्थिति वहाँ पर थी कि कारखानों में काम कम था और मजदूरों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, तो वही मजदूर लंबे समय तक काम करने के लिए लंबी लंबी पालियों में काम करने को मजबूर थे और कम मजदूरी में भी काम करते थे। बेरोजगारी एक प्रॉब्लम थी जो जनरल प्रॉब्लम थी। औद्योगिक वस्तुओं की मांग में गिरावट आ जाने पर बेरोजगारी बढ़ जाती थी। मतलब होता क्या था, ये इस पॉइंट को आप बहुत अच्छे समझें। औद्योगिक वस्तुओं की मांग में गिरावट आ जाने पर बेरोजगारी और बढ़ जाती थी। अच्छा, मांग का बेरोजगारी से क्या संबंध हो सकता है, आप बताइए। अच्छा, इस चीज सोचिए उस चीज़ को। भाई देखिए, कारखाने में यदि किसी चीज़ की डिमांड कम हो गई, सपोज करो कारखाने में शर्ट बन रही हैं और अगर शर्ट की डिमांड कम हो गई बाजार में, तो क्या होगा, उत्पादन कम करना पड़ेगा ना। यदि मांग कम हुई है तो उत्पादन भी कम करना पड़ेगा। जब उत्पादन कम करना पड़ेगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि उत्पादन के कार्य में लगे हुए मजदूरों की संख्या भी कम करना पड़ेगी, और जब मजदूरों की संख्या कम करना पड़ेगी तो क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी कि घटेगी? डेफिनेटली बेरोजगारी बढ़ेगी। मतलब मांग और पूर्ति का संबंध सीधे सीधे व्यक्ति के व्यवसाय से है, व्यक्ति के रोजगार से है, व्यक्ति की आय से है। ऐसा ही वहाँ पर होता था कि जब औद्योगिक वस्तुओं की मांग में गिरावट आती तो फैक्ट्रियाँ जो है वो वर्कर्स को बाहर कर देती, और जब बाहर कर देती तो वर्कर्स बेचारे बेरोजगार हो जाते। शहर तेज़ी से फैलते और बढ़ते जा रहे थे। इस वजह से क्या हो रहा था कि वहाँ पर आवास और साफ सफाई का काम मुश्किल होता जा रहा था। ये चीज़ समझ में आई ना? जब औद्योगिकरण होगा तो लोग काम की तलाश में शहरों की तरफ जाएंगे। बहुत ज़्यादा लोग गाँव में उतने काम उपलब्ध नहीं तो शहर में ज़्यादा काम थे, तो इस वजह से क्या हुआ कि वहाँ पर आवास और साफ सफाई का काम मुश्किल हो गया। आवास मिलते हम देखते हैं वहाँ पर गंदगी इत्यादि बहुत ज़्यादा फैल जाती। तो हम लोग यहाँ देखते भी हैं ना कि जहाँ फैक्ट्रीज़ वाले गांव होते हैं या फैक्ट्रीज वाले शहर होते हैं, आजकल तो खैर वो स्वच्छता अभियान चल रहा है इसलिए सारी चीज़ें साफ़ सफाई से देखती हैं, लेकिन फिर भी जहाँ पर थोड़ी सी भी लापरवाही है वहाँ पर इंडस्ट्रियल एरिया के आसपास बहुत बदबूदार माहौल रहता है, बहुत गंदगी रहती है। ऐसी स्थिति वहाँ पर औद्योगिकरण के दौरान यूरोप में थी। उदारवादी और रेडिकल्स दोनों ही इस तरह की समस्याओं के समाधान की कोशिश कर रहे थे, चाहे वो उदारवादी हो या रेडिकल हो, दोनों ये चाह रहे थे कि ये जो समस्याओं का मकड़ जाल है इसको किसी भी तरीके से ठीक किया जाए, मतलब शहरों की गंदगी दूर की जाए, जो बेरोजगारी की समस्या है उससे मुक्ति पाई जाए, जो आवास की समस्या है वहाँ पर जो रहने की दिक्कतें आ रही हैं, जो शहर पे दबाव बढ़ रहा है तो वहाँ आवास की समुचित व्यवस्था हो। मतलब मजदूरों के लिए स्वास्थ्य, शिक्षा और आवास, इन तीन चीज़ों पर कैसे काम करें, इन समस्याओं का कैसे समाधान करें, इसके लिए कौन प्रयास कर रहा था? उदारवादी और रेडिकल दोनों इन समस्याओं का हल खोजने की कोशिश कर रहे थे। लगभग वहाँ पर जो उद्योग थे, उद्योग मतलब कारखाने या फैक्ट्री जो थे, वे सारे के सारे पर्सनल थे, प्राइवेट लिमिटेड थे, सरकारी नहीं थे। मतलब ये कि जितने भी उद्योग थे या कारखाने थे या इंडस्ट्री थी, वे सरकारी नहीं थी, सारे के सारे निजी थे। और बहुत सारे रेडिकल्स और उदारवादी भी काफ़ी मात्रा में संपत्तिधारी थे। इन लोगों के पास बहुत पैसा था, बहुत संपत्ति थी और उनके यहाँ बहुत सारे नौकर चाकर काम करते थे। किन के यहाँ? रेडिकल्स के यहाँ और उदारवादियों के यहाँ। इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा, फैक्ट्रीज पर्सनल थी, प्राइवेट लिमिटेड थी और इन फैक्ट्री के मालिक रेडिकल और उदारवादी थे और इन रेडिकल्स और उदारवादियों के पास बहुत संपत्ति थी, ठीक, और इन्हीं के यहाँ बहुत सारे नौकर चाकर काम करते थे। ये समझ में आया? इसके पहले हमने पीछे क्या देखा? इसके पहले हमने ये देखा कि उदारवादी और रेडिकल दोनों ही इन समस्याओं का हल खोजने की कोशिश कर रहे हैं। किन समस्याओं की? मजदूरों की शिक्षा, स्वास्थ्य और आवास की। क्यों कर रहे हैं इसको हम आगे समझेंगे, चलिए देखते हैं। उन्होंने, किन्होंने? रेडिकल्स ने और उदारवादियों ने, मतलब लिबरल्स ने, व्यापार और व्यवसायों के जरिए, औद्योगिक व्यवसायों के जरिए अकूत धन दौलत इकट्ठी की थी। मतलब जहां भी उनको पता चलता कि फलाने देश में व्यापार के अच्छे अवसर हैं तो वह अपने काफिला लेकर चल पड़े व्यापार के लिए। कहीं पता चलता कि दूर देश में समुद्री व्यापार से जाना पड़ेगा, समुद्री मार्ग से जाना पड़ेगा, समुद्री व्यापार करना पड़ेगा, नावों से, बोटों से वो चल पड़ते और वहाँ से धन दौलत इकट्ठा करके लेके आते। और इसीलिए वह चाहते थे कि इस तरह के प्रयासों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जाए। क्यों? क्योंकि वे लोग उद्यमशील थे, वहाँ पर जाते थे और देखते थे कि मजदूर जो है अगर अच्छे होंगे, उनके प्रति अच्छा नरम व्यवहार रखा जाएगा, उनके स्वास्थ्य और शिक्षा पर ध्यान दिया जाएगा, तो वे फ्रूटफुल होंगे। किसके लिए? फैक्ट्रीज पे काम करने के लिए। इसीलिए ये जो रेडिकल्स और उदारवादियों में जो लोग व्यापारी थे, जो फैक्ट्री मालिक थे, वे चाहते थे कि मजदूरों के स्वास्थ्य, शिक्षा, आवास और उनके आसपास साफ सफाई का विशेष ध्यान दिया जाए और इस तरह के जो प्रयास किए जा रहे हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जाए। क्यों? अच्छा, वे ऐसा क्यों चाहते थे? क्या वे इतने ज़्यादा परमार्थी थे? तो इसके पहले वीडियोस में हमने चर्चा कर चुके हैं, इसके पहले अध्यायों में हम चर्चा करते हैं कि उन्हें ये लगता था कि अगर मजदूर स्वस्थ होगा, नागरिक पढ़े लिखे होंगे, तो इस व्यवस्था का भरपूर लाभ लिया जा सकता है। कैसे? यदि मजदूर स्वस्थ होगा, हट्टा-कट्टा होगा, तो वह उनके लिए बहुत अच्छा श्रम दे सकेगा, अच्छा श्रम प्रदान कर सकेगा। फैक्ट्रीज में उनके लिए जो समय निर्धारित है उस समय में वे बहुत अच्छा काम कर सकेंगे। दूसरी तरफ पढ़े लिखे नागरिकों की बात भी वे करते थे, तो अगर नागरिक पढ़ा लिखा होगा, उसकी शिक्षा के प्रति लगन होगी तो उनके लिए बहुत अच्छे ऑफिस असिस्टेंट, क्लर्क्स वगैरह तैयार मिलेंगे, रेडी मिलेंगे। तो रेडिकल्स और उदारवादी जो पैसे वाले थे, जो फैक्ट्री मालिक थे, वे चाहते थे कि मजदूर स्वस्थ हों। तो स्वस्थ कैसे रहेंगे वे? अच्छी हेल्दी एक्सरसाइज करेंगे, उससे भी स्वस्थ रहेंगे और आसपास उनके साफ सफाई का माहौल रहे। पढ़े लिखे मतलब वहाँ पर उनको शिक्षा का माहौल मिले, आसपास विद्यालय ऐसे मिले कि जहाँ पर उनके बच्चे पढ़ें और बच्चे पढ़ लिख कर जब नौकरी की तलाश करें तो नौकरी उनके पास में है ही कारखानों में, वे पढ़े लिखे स्किल्ड लोगों को नौकरी दे सकें। तो इससे दोनों का फ़ायदा हो रहा था, मजदूरों का भी फ़ायदा हो रहा था कि चलो उनको स्वास्थ्य मिल रहा है और शिक्षा मिल रही है। हालांकि पैसे मजदूरी बहुत ज़्यादा नहीं मिल रही थी, लेकिन हाँ ये जो लाइवलीहुड्स वाला मैटर था यहाँ पर उनकी स्थिति ठीक थी। रोजगार मिल रहा था, भले पैसे कम मिल रहे थे, स्वास्थ्य लाभ मिल रहा था और शिक्षा मिल रही थी। और इस व्यवस्था से दोनों का काम चल रहा था। मजदूरों को शिक्षा और स्वास्थ्य मिल रहा था और फैक्ट्री मालिकों को जो रेडिकल्स और उदारवादी थे उनको अच्छे वर्कर मिल रहे थे। ठीक है ना। यह लोग जन्मजात मिलने वाले विशेषाधिकारों के विरुद्ध थे। कौन लोग? रेडिकल्स लोग। ये चाहते थे कि कोई बच्चा जन्म लिया नहीं कि राज दरबार का छाता उनके सिर पे लग जाता था। वे नहीं चाहते थे कि इस तरह की स्थिति उनके सामने आए। वे लोग हमेशा विरोध करते थे कि किसी भी व्यक्ति को जन्म के आधार पर कोई विशेष अधिकार प्राप्त ना हो। जो भी अधिकार प्राप्त हों वे कैसे प्राप्त हों? योग्यता के आधार पर प्रयास हों, व्यक्तिगत रूप से प्राप्त हों। क्यों? क्योंकि व्यक्तिगत प्रयास, श्रम और उद्यमशीलता में उनका गहरा विश्वास था। उन्होंने जो संपत्ति अर्जित की थी वो इसी तरीके से की थी। उन्होंने समुद्री व्यापार किए, उन्होंने समुद्री मार्ग से यात्राएं की, उन्होंने जहां जहां उनको पैसा कमाने के अवसर मिले अपनी बुद्धि, कौशल, श्रम और उद्यमशीलता का उपयोग करके उन्होंने धन और संपत्ति अर्जित की थी। उनकी मान्यता थी कि हर एक व्यक्ति को यदि स्वतंत्रता दी जाए, गरीबों को रोजगार मिलने लगे और जिनके पास पूंजी है उनको बिना रोक टोक काम करने का मौका मिले तो समाज तरक्की कर सकता था। ये किनका कहना था? ये कहना था रेडिकल्स का, उदारवादियों का। क्यों? वो ये चाहते थे कि गरीबों को रोजगार मिले, और रोजगार कैसे मिले? उनको शिक्षा और स्वास्थ्य के अवसर मिले और साथ में रोजगार मिले। साथ ही हर व्यक्ति को व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्राप्त हो कि वह किसी भी फैक्ट्री में काम कर सकता है, कोई रोक टोक उस पर नहीं होना चाहिए। और जिनके पास पूंजी है उनको सरकारी अड़ंगेबाजी में नहीं फंसाना चाहिए, उनको बिना रोक टोक काम करने का अवसर मिलना चाहिए, ताकि जो विशेष अधिकार प्राप्त लोग हैं, कई बार क्या होता था कि रेडिकल्स और लिबरल्स जो है ये मान लो कहीं फैक्ट्री डालने का विचार बना लें, तो जो विशेष अधिकार प्राप्त लोग थे, कुलीन वर्ग के लोग, पादरी वर्ग के लोग, ये अड़ंगेबाजी लगा देते कि नहीं नहीं यहाँ पे तो मेरा बेटा फैक्ट्री लगाएगा, आप कैसे आ गए भाई बीच में। तो ऐसी स्थिति में क्या होता था, चूंकि उनको जन्म से विशेष अधिकार प्राप्त हैं, तो जो नए नए पैसे वाले लोग थे, तृतीय श्रेणी के जो अमीर लोग थे, व्यापारी लोग थे, उनको कहीं ना कहीं राज दरबार के आगे झुकना पड़ता था, उसकी बात मानते हुए उस अवसर को हाथ से जाने का मलाल रहता था उनको। तो वे ये कहते थे कि किसी को जन्मजात विशेष अधिकार प्राप्त नहीं होना चाहिए, जो भी मिले व्यक्तिगत योग्यता पर मिले और सबको फ्रीडम होना चाहिए कि वो कहीं भी काम कर सकता है, और अगर ऐसा अवसर मिलता है तो इससे समाज की तरक्की होगी। कैसे तरक्की होगी? भाई हम पैसे वाले, हमने फैक्ट्री डाली, गरीबों को रोजगार हम देंगे, आप उनको शिक्षा और स्वास्थ्य के अवसर दे दीजिए। तो इस तरह से सामाजिक चक्र, आर्थिक चक्र जो है यह चलता रहेगा। ये कहना था रेडिकल्स का और उदारवादियों का। इसी कारण 19वीं सदी के शुरुआती दशक में समाज परिवर्तन के बहुत सारे कामकाजी स्त्री पुरुष, उदारवादी और रेडिकल समूहों व पार्टियों के इर्द गिर्द गोलबंद होते गए। जब रेडिकल्स ने और उदारवादियों ने इस तरह की बातें शुरू की कि नहीं, मजदूरों को अच्छे स्वास्थ्य का हक है, मजदूरों को अच्छी शिक्षा का हक है और जिनके पास पैसा है उनके, उनको फैक्ट्री डालने का हक है, उनको फैक्ट्री डालने के लिए रोकना नहीं चाहिए ताकि इन गरीबों को रोज़गार मिल सके। जब इतनी अच्छी अच्छी बातें उन्होंने की तो जो स्त्री पुरुष थे, कामकाजी इच्छुक थे, जो कामकाज करना चाहते थे, जो मजदूरी करना चाहते थे, उनको ये बातें बहुत अच्छी लगती थी। उनको ये लगता था कि भाई तत्काल में तो हमारा लाभ हो रहा है ना, भले हमारे लाभ के साथ में इन फैक्ट्री मालिकों के बड़े लाभ जुड़े हैं। उनको ये नहीं मालूम था मजदूरों को कि ये जो हमारे शिक्षा और स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं, इसका उद्देश्य क्या है, आउटपुट इसका उन्हीं फैक्ट्री मालिकों को मिलना है, उन्हीं उदारवादी और रेडिकल्स पार्टी के जो बड़े लोग हैं उनको मिलना है। लेकिन तात्कालिक लाभ में उनको ये लगता था कि हमारे बच्चों को, हमको अच्छे स्वास्थ्य की बात हो रही है, हमारे अच्छे घर की बात हो रही है, हमारे घरों के आसपास गंदगी ना रहे इसकी बात हो रही है, और ये बात करने वाले कौन है? हमारे अपने फैक्ट्री मालिक ही तो हैं। ये उदारवादी और रेडिकल समूह को भी ये लोग चलाते हैं। तो ये सारे स्त्री पुरुष बच्चे, ये क्या हुआ, कुछ उदारवादियों की बातों में आ गए, कुछ रेडिकल्स की बातों में आ गए और अलग-अलग समूहों में जाकर खड़े हो गए। कुछ लोग रेडिकल्स के साथ में खड़े हो गए, कुछ लोग लिबरल्स के साथ खड़े हो गए, कुछ कंजर्वेटिव्स के साथ खड़े हो गए। एक चौथा समूह भी था जो था सोशल, मतलब समाजवादियों का, जो इन तीनों की गतिविधियों पर बारीकी से नज़र रखा हुआ था। और आगे यह समूह क्या करने वाला है, क्या करेगा, ये हम आगे के वीडियोस में, आगे के अध्याय में समझेंगे। अभी हम रेडिकल्स, लिबरल्स और कंजर्वेटिव्स पे बारीकी से नज़र रखें, ध्यान से नज़र रखें कि ये चूक ना जाए कहीं कि इनकी हरकतें आखिर क्या हैं और ये क्या करना चाहते हैं। तो मैं कहाँ पर था, मैं आपको ये बता रहा था कि 19वीं सदी के शुरुआती दशक में समाज में परिवर्तन लाने के लिए और कामकाज के लिए जो स्त्री पुरुष थे, जो उपलब्ध स्त्री पुरुष थे काम करने के लिए, वे उदारवादी और रेडिकल पार्टियों के इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए। कुछ रेडिकल्स हो गए, कुछ लिबरल्स के साथ जुड़ गए। ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ तक समझ में आ गई। क्यों जुड़ गए ये बताने की ज़रूरत नहीं है, अब मैं इसको पहले बहुत अच्छे से क्लियर कर चुका हूँ ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम यूरोप में 1815 में जिस तरह की सरकारें बनी उनसे छुटकारा पाने की बात होती है। तो सबसे पहले हमको इस बिंदु पे जाना होगा कि यूरोप में 1815 में किस तरह की सरकारें बनी। आपको बता दें कि 1815, 14, 15 के आसपास जो है वो नेपोलियन के पतन का समय है। नेपोलियन वाटरलू की लड़ाई हार चुका था और यूरोप में वापस से वो राजतंत्र वाली जो प्रक्रिया थी वह सिर उठाने लगी थी। और उस समय जो सरकारें बनी थी वे राष्ट्रवादियों से घबराती थी। वे नहीं चाहती थी यूरोप की जो सरकारें जो समय सत्ता में जो लोग आए थे वे लोग राष्ट्रवादियों से, उदारवादियों से और रेडिकल्स से दूर रहना चाहते थे सत्ता को। वे किसी भी तरह ये चाहते थे कि आम जनता को इसका हक ना मिले और फिर से पुरानी व्यवस्था लागू हो जाए। और इन सरकारों से, ये यूरोप की स्थिति बता रहे हैं आपको, इस सर्कल में दिख रहा है ये यूरोप का नक्शा है, तो ये पूरे यूरोप में ऐसी सरकारें बनी जो राष्ट्रवाद के खिलाफ बातें करती थी, जनता के समर्थन की बातें नहीं करती थी। तो इनसे छुटकारा पाने के लिए ये जो राजतंत्र के लोग, ये सत्ता के लोग, ये जो ये कुर्सी आपको यहाँ पर दिख रही है, ये चेयर जो है ये सत्ता का प्रतीक है। तो 1815 में जिस तरह की सरकारें बनी, ये सरकार बनी है जो आपको दिख रही है यहाँ पर, ये सरकार बनी है। इस सरकार से छुटकारा पाने के लिए कुछ राष्ट्रवादी, उदारवादी और रेडिकल आंदोलनकारी क्रांति के पक्ष में थे। ये चाहते थे कि इतना जबरदस्त आंदोलन किया जाए कि इन सरकारों से हमको मुक्ति मिल जाए। और फ्रांस, इटली, जर्मनी और रूस में ऐसे लोग क्रांतिकारी हो गए। कैसे लोग? रेडिकल्स और लिबरल्स, ये लोग सारे के सारे क्रांतिकारी हो गए। मतलब ये लोग पूरी तरीके से कोशिश करने लगे कि राजाओं का तख्ता पलट हो जाए और आंदोलन के द्वारा हो या क्रांति के द्वारा हो, किसी भी तरह से हो, लेकिन जो राजतंत्र है उससे मुक्ति मिले। और उन्होंने तख्ता पलट के प्रयास आरंभ कर लिया। राष्ट्रवादी कार्यकर्ता क्रांति के जरिए ऐसे राष्ट्रों की स्थापना चाहते थे जिसमें सभी नागरिकों को समान अधिकार प्राप्त हों। 1815 के बाद इटली के राष्ट्रवादी गिसेप्पे मैजनी ने यही लक्ष्य प्राप्त करने के लिए अपने समर्थकों के साथ राजा के खिलाफ साजिश रची। ये वही मैजनी हैं जिनकी रचनाओं को दुनिया भर के लोग पढ़ते हैं और दुनिया भर के लोगों के साथ भारत में भी उनकी राष्ट्रवादी रचनाओं को काफ़ी पढ़ा जाता था और सराहा जाता था। तो इस तरह से एक पूरे वीडियो में आप लोगों ने देखा कि औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन कैसे हुआ। यहाँ पर हमने देखा कि रेडिकल्स और उदारवादी सामाजिक परिवर्तन के लिए वो लोग हद से ज़्यादा आगे बढ़ गए थे। उनको ये लगता था कि गरीबों को रोजगार के अवसर मिलें, जो पैसे वाले हैं उनको फैक्ट्री डालने के लिए ज़मीन मिले, अच्छे सु-, अच्छी सुविधाएं मिलें, ये सारी चीज़ें वो लोग सोचा करते थे। सोचते ही नहीं थे, वे इन चीज़ों की मांगों को बुलंद भी किया करते थे। और उन्होंने विशेष अधिकार प्राप्त लोगों का विरोध किया। हमेशा उन्होंने ये बात की किसी को जन्म से विशेषाधिकार नहीं मिलना चाहिए। याद कीजिए फ्रांसीसी सोसाइटी, जहां पर तीसरा स्टेट, तीसरे स्टेट्स में भी तीन कैटेगरी थी। सबसे ऊपर पैसे वालों की कैटेगरी थी, मतलब वे अमीर थे, व्यापारी थे और समृद्ध थे। दूसरे नंबर पर वकील वगैरह थे और तीसरे नंबर पे आते थे गरीब, गुरबे, मजदूर, नौकर, ये लोग आते थे। तो मजदूर और नौकर और ये फैक्ट्री मालिक एक ही स्टेट्स के लोग थे और वो विशेष अधिकार प्राप्त कुलीन वर्ग के लोग और पादरी वर्ग के लोग अलग थे। तो ये तीसरे स्टेट्स के जो पैसे वाले अमीर थे उनको ये लगता था कि पैसा तो हमारे पास में भी है। लग, लगता है ना, सोचने में आता है कि नहीं आता कि यार पैसे मेरे पास में भी है, पैसे उस पादरी के पास में भी है, पैसे उस सामंत के पास में भी है, लेकिन उसको स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता है और मैं राज दरबार में हाथ बांधे चुपचाप खड़ा रहता हूँ। लगता है ना ये चीज़? भाई जिसके पास पैसा आता है उसको सबसे पहले यही लगता है कि मेरे को स्पेशल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। प्रभुता पाई का हिमद नाही, हमारे रामचरितमानस में लिखा हुआ है। तो जब प्रभुता मतलब संपत्ति उनके पास में आई तो उनको ये मद होने लगा कि अब हमको भी विशेषाधिकार मिलना चाहिए, नहीं तो उनके विशेषाधिकार खत्म करो। आप लोग करते हैं ना, हम भी खेलेंगे नहीं तो खेल बिगाड़ेंगे। तो बस लग गए खेल बिगाड़ने के लिए कि पादरियों कुलीनों की विशेषाधिकार समाप्त करो, गरीब गुरबों को भी अच्छी शिक्षा अच्छा स्वास्थ्य दो। क्यों दो? ताकि ये अच्छे हट्टे खट्टे होंगे, हमारी हम पैसे वाले इनके कारखानों में काम करेंगे और हमको फायदा देंगे। तो इस तरह से यहाँ पर फ्रांस के साथ साथ यूरोप में, एशिया में ये तब्दीलियाँ आना आरंभ हो गई। इस अध्याय को आप लोगों ने समझ लिया हो गया कि औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन का युग, ये बहुत ही अच्छे से समझने वाली चीज़ है आपको। क्यों? क्योंकि रेडिकल्स, लिबरल्स और कंजर्वेटिव्स, इन तीनों को नापसंद करने वाला एक चौथा ग्रुप भी तैयार है इसी अध्याय में, जो रूस में सत्ता हासिल करने वाला है, समाजवादियों का ग्रुप। और इन तीनों से वो चिढ़ता भी था। क्यों चिढ़ता था, उसके क्या कारण थे, ये हम आगे वीडियोस में समझेंगे। लेकिन यहाँ आपको जरूर ये समझ में आ रही होगी कि ये रेडिकल्स, ये उदारवादी आखिर क्यों आम नागरिक के लिए इतने चिंतित थे, उनके स्वास्थ्य, शिक्षा, आवास और आवास के आसपास स्वच्छता के लिए। इसलिए ताकि उनको हट्टे खट्टे स्किल्ड कौशल से युक्त मजदूर मिले और उनके कारखानों में काम करें। और जब काम करेंगे तो इसका फायदा किसको मिलेगा? डेफिनेटली उन्हीं रेडिकल्स और उदारवादियों के बीच में जो पैसे वाले लोग हैं उनको मिलेगा। तो इस तरह से आपको ये औद्योगिक समाज समझ में आया और सामाजिक परिवर्तन के युग की तरफ, और ये सामाजिक परिवर्तन की दिशा भी आपको समझ में आई होगी कि किस तरह से परिवर्तन होता है। देखिए, राजतंत्र फ्रांस में राजतंत्र था, यूरोप में भी राजतंत्रवादी व्यवस्था थी। इस राजतंत्र से व्यवस्था आ रही है किस तरफ? लोकतंत्र की तरफ। लेकिन लोकतंत्र में भी किसके लिए लोकतंत्र? अमीरों का लोकतंत्र, गरीबों के लिए नहीं। अब ये अमीरों का लोकतंत्र जब हासिल होता है तीसरे स्टेट्स को, जिनको विशेष अधिकार प्राप्त नहीं थे, उनके पास लोकतंत्र आता है, तब रूस में जो निचले दर्जे के किसान और मजदूर थे वो कहते हैं नहीं, ये लोकतंत्र नहीं है आपका जो अमीरों वाला है, लोकतंत्र असली वो होगा जो हम लेके आएंगे और उसको हम बोलेंगे लोकतांत्रिक समाजवादी व्यवस्था, जो रूसी क्रांति में आपको दिखाई देगी। तो यहाँ पर औद्योगिक समाज को आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझ लिया कि औद्योगिक समाज क्या था। वह समाज जिसमें फैक्ट्री मालिक, फैक्ट्री में काम करने वाले मजदूर, उनके बीच में परस्पर संबंध था और उन्होंने एक नई सोसाइटी तैयार कर ली थी जहां पर फैक्ट्री मालिक मजदूरों की चिंता करता और मजदूर फैक्ट्री मालिक की चिंता करते, लेकिन किस माध्यम से? उनके द्वारा बनाए गए राजनीतिक पार्टियों के माध्यम से। ये पैसे वाले लोगों ने, जो रेडिकल्स थे उनकी अलग पार्टी थी, उदारवादियों की अलग पार्टी थी। इनकी बातों में आकर के वे मजदूर, कामकाजी महिला और पुरुष जो थे वे अलग-अलग ग्रुप्स के साथ में पोलराइज हो गए, ध्रुवीकृत हो गए, जुड़ते चले गए। कुछ लोग रेडिकल्स के साथ जुड़ गए, कुछ लोग लिबरल्स के साथ जुड़ गए और इस तरह से सामाजिक परिवर्तन की जो आहट थी वो अब यूरोप के कानों में थोड़ी-थोड़ी सुनाई देने लगी थी। आज के चैप्टर में बस इतना ही। हम आगे की बातों को अगले वीडियोस में समझेंगे। चलिए कुछ प्रश्न हैं जिनको आप नोट कर लीजिए। पहला प्रश्न है, कारखानों में कौन-कौन काम पर जाता था? दूसरा प्रश्न, तत्कालीन यूरोप में कारखानों पर किसका स्वामित्व था? तीसरा, उदारवादी और रेडिकल समाज सुधार के पक्ष में क्यों थे? चौथा, नगरों के औद्योगिकीकरण से क्या-क्या प्रमुख समस्याएं सामने आईं? और अंतिम, राष्ट्रवादी, उदारवादी और रेडिकल किस तरह की सरकारों से मुक्ति पाने के लिए क्रांति करना चाहते थे, मतलब किस तरह की सरकारों का तख्ता पलट करना चाहते थे। ठीक है ना। तो इन पांच प्रश्नों को यहां पे जो स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहे हैं, इन पांच प्रश्नों को आपको हल करना है। बहुत सारे बच्चे कमेंट्स में मेरे को लिखते हैं कि सर आप जो है वे प्रश्नोत्तर हल क्यों नहीं कराते। तो मैं आपको एक बात बहुत अच्छे से बता दूं कि प्रश्नोत्तर हल कराना बहुत बड़ी बात नहीं है। यदि आपको ये पार्ट समझ में आ जाता है, आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है, तो आपके सामने कोई भी प्रश्न आ जाए उसके उत्तर आप दे सकते हो। सबसे पहली चीज है हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होना। भाई 1815 में यूरोप में इस तरह की सरकारें बनी कि उनको हटाने के लिए राष्ट्रवादी, उदारवादी और रेडिकल्स प्रयास करने लगे, तख्ता पलटने का प्रयास करने लगे। तो अब हमको जब तक ये पता नहीं होगा पार्ट में कि 1815 में किस तरह की सरकारें बनी, मैं आपको वीडियो में भी बता चुका हूं, एक बार फिर से बताता हूं कि 1815 में नेपोलियन के पतन के बाद में इस तरह की सरकारें बनी जो फ्रांस ने नेपोलियन के माध्यम से जो आसपास क्षेत्र जीत लिए थे वे विजित प्रदेश पुनः स्वतंत्रता प्राप्त करना चाहते थे। मतलब वहां के जो राजा थे, जो नवाब थे, वो जो सामंत थे, वे वापस सत्ता में आ चुके थे और वे राष्ट्रवादियों से नफरत करते थे, राष्ट्रवादियों को वहां से दूर करना चाहते थे। और ये राष्ट्रवादी, ये रेडिकल, ये उदारवादी क्रांति के जरिए उन शासन व्यवस्था को, उस राजतंत्रात्मक व्यवस्था को जो राष्ट्रवाद के विरोधी थे, उनको उखाड़ फेंकना चाहते थे। अब अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो आप पांचवें प्रश्न का उत्तर क्यों नहीं कर पाएंगे, ये बताइए। तो यही मेरा मतलब है, प्रश्नों का हल मैं कराऊंगा। पहले हम हमारे कोर्स को कंप्लीट कर लें। कोर्स कंप्लीट होने के बाद में हम सारे प्रश्नों को बताएंगे, जितने संभावित प्रश्न बनते हैं, और होमवर्क में आपसे भी बात करूंगा मैं। इस वीडियो को पढ़ने के बाद, इस वीडियो को देखने के बाद आप डेफिनेट अपनी बुक्स भी देखते होंगे, कुछ बच्चे इधर उधर क्वेश्चन बैंक्स वगैरह भी तलाशते होंगे, कुछ और क्लासेस में जाकर के वहाँ से क्वेश्चंस लेके आते होंगे। तो क्वेश्चंस कलेक्ट कर लीजिए आप लोग। और यदि आपको कोई क्वेश्चन ऐसा लगता है जिसका आंसर आप नहीं लिख सकते तो कमेंट में लिखिए, हम उन क्वेश्चंस को लेकर के डाउट क्लियरिंग सेशन बनाएंगे जिसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। मैं ये नहीं चाहता कि मेरे स्टूडेंट्स जो e-Classes by Manish Sir देख रहे हैं ये किसी लिखी हुई इबारत को टीप के और अपना काम करें। क्यों? क्योंकि अभी आपको प्रतियोगी परीक्षाएं पास करनी है, एक लंबा सफ़र तय करना है और बड़ी मंजिलों को हासिल करना है। ऐसे ही आप हासिल नहीं कर सकते किसी बड़ी मंजिल को। इसके लिए आपको अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करके चलना ही होगा, मतलब चलना ही होगा। कोई शॉर्टकट नहीं होता सफलता का, यह आपको गांठ बांध लेना चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए आप लोग देखते रहिए e-Classes by Manish Sir और मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद।